आज हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपने कभी ना कभी लोन लिया है, ठीक है, तो आपको पता होगा आपका लोन लेने के बाद जो CIBIL स्कोर है वो आपका इंक्रीज होता है अगर आप उसका टाइम पे पेमेंट करते हैं। और अगर आप उसका जो टाइम पे पेमेंट नहीं करेंगे तो आपका जो CIBIL स्कोर है वो आपका गिरता जाएगा और आपका CIBIL खराब हो जाएगा। फ्यूचर में फिर आपको कोई भी किसी भी तरीके का लोन नहीं मिलेगा। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके CIBIL स्कोर पे कोई ऐसा लोन शो हो रहा है जो आपने नहीं लिया है, लेकिन उसकी वजह से आपका जो CIBIL स्कोर है वो खराब होता जा रहा है और आप जब भी कोई लोन लेने के लिए जाते हैं तो आपका वहां पे जो लोन है वो अप्रूव नहीं होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपके CIBIL स्कोर पे जो फर्जी लोन है वो शो हो रहा है या किसी और के नाम से जो लोन है वो आपके अकाउंट पे शो हो रहा है, उसको आप कैसे रिमूव कर सकते हैं, कैसे उसको आप डिस्प्यूट कर सकते हैं, सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं। क्योंकि आपको पता होगा जब तक आपका जो दूसरे का लोन आपके अकाउंट पे आ रहा है वो जब तक रिमूव नहीं होगा आपका जो CIBIL स्कोर है वो इंक्रीज नहीं होगा, ना ही आपको किसी भी तरीके का कोई भी लोन मिल पाएगा। CIBIL स्कोर हमारी लाइफ का एक बहुत बड़ा यहाँ पे पार्ट है। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने जो CIBIL है उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको मैंने ओपन कर लिया है। आपका जो भी फर्जी लोन चल रहा है आपके CIBIL स्कोर पे वो यहीं से आप रिमूव कर सकते हैं। वो कैसे करना है मैं सब कुछ आपको एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। देखिए डिस्क्रिप्शन में हमने आपको जो लिंक दिया है उसको जब आप ओपन करेंगे तो इंटरफेस आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहे हैं न्यू यूजर और एक्साइटिंग यूजर। अगर आपका पहले से कोई अकाउंट बना हुआ है तो आप एक्साइटिंग यूजर पे जाएंगे और अगर आपका कोई भी अकाउंट नहीं बना हुआ है तो आपको न्यू यूजर है इस पर आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने एक जो नया टैब है वो ओपन हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता दूं यहाँ पे तीन प्लान है, वन मंथ, सिक्स मंथ्स और ट्वेल्व मंथ्स। एक महीने का आपका पाँच सौ पचास रुपये का है, छह महीने का आठ सौ रुपये का है और बारह महीने का बारह सौ रुपये का है। तो आप अपने हिसाब से जो भी प्लान है वो ले सकते हैं। देखिए प्लान तो आपको लेना पड़ेगा तभी आप अपना जो CIBIL स्कोर है उसको यहाँ पे सही कर पाएंगे। तो हम यहाँ पे जो पाँच सौ पचास रुपये का प्लान है उसको लेने वाले हैं और यहाँ पे जो गेट स्टार्टेड है उस पर क्लिक कर देते हैं। अब आपको यहाँ पे जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है। जैसे कि देखिए आपको ईमेल आईडी डाल देना है, अपना पासवर्ड बना लेना है। आप जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो आप यहाँ पे बना सकते हैं। First name, last name, I D type, ठीक है। और मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ I D number, date of birth, pin code और मोबाइल नंबर, ये आपको यहाँ पे डाल देने हैं। तो हम यहाँ पे ये जो फॉर्म है उसको फिल कर देते हैं। देखिए हमने यहाँ पे ये जो फॉर्म है वो फिल कर लिया है, अपना ईमेल आईडी डाल दिया है, पासवर्ड डाल दिया है, first name, last name, I D type. देखिए आईडी टाइप में आप यहाँ पे क्या क्या डाल सकते हैं। देखिए पैन नंबर डाल सकते हैं, पासपोर्ट डाल सकते हैं, वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस और राशन कार्ड। आपको जो भी डालना है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, पिन कोड डाल देना है और मोबाइल नंबर डाल देना है। फिर इसको आपको नीचे कर देना है लास्ट में। यहाँ से एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है।
फिर आपको यहाँ पे जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। फिर हमने देखिए यहाँ पे एड्रेस लाइन वन में डाल दिया है, एड्रेस लाइन टू में डाल दिया है। एड्रेस लाइन अगर आपका थ्री है तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे अपनी जो सिटी है उसको सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपका स्टेट, फिर आपका जो जेंडर है वो जेंडर आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। फिर इसको नीचे कर देते हैं। देखिए बाकी का first name, last name, email I D, password आपको फिर से डालना पड़ेगा और आपका जो डेट ऑफ बर्थ वगैरह है वो यहाँ पे सब कुछ आ चुका है। फिर आपको नीचे कर देना है इसको। फिर आपको यहाँ पे फिर से एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जब आप सेकंड स्टेप कंप्लीट कर लेंगे तो आपको जो फिर आपको पाँच सौ पचास रुपए का जो पेमेंट है वो आपको कर देना है। जब आपका सक्सेसफुल पेमेंट हो जाएगा फिर आपको जो ईमेल आईडी है, जो पासवर्ड है आपने जो अभी जो बनाया है उससे आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। तो हम यहाँ से लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पे आपको यूजर नेम और यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल देना होगा। फिर आपको इस पर लॉगिन पे क्लिक कर देना है। यूजर नेम और पासवर्ड हमने डाल दिया है, लॉगिन पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो इंटरफेस आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। देखिए यहाँ पे आपका जो CIBIL स्कोर है वो आपका यहाँ पे आ जाएगा। आप देख सकते हैं जो भी आपका CIBIL स्कोर होगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं CIBIL रिपोर्ट लेफ्ट हैंड पे, इस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपका जो भी रिपोर्ट होगा वो आपका आ जाएगा। जैसे कि आपको अपना जो एड्रेस वगैरह है, अपने डेट ऑफ बर्थ वगैरह, मोबाइल नंबर, पैन नंबर जो भी आपको देखना है वो आप यहाँ पे CIBIL समरी में आप देख सकते हैं। अकाउंट इन्फॉर्मेशन पर फिर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपके जितने भी लोन चल रहे होंगे वो आप अपना जो लोन है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे फिर है प्रोफाइल इंफॉर्मेशन, यहाँ पे वही आपका नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जो भी पैन नंबर वगैरह होगा, जो भी आपकी आईडी नंबर वगैरह होगी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर इंक्वायरी इंफॉर्मेशन, यहाँ पे आपने जब भी किसी भी लोन के लिए अप्लाई किया होगा तो यहाँ पे जितनी भी इंक्वायरी हैं वो आपकी आ जाएंगी। क्योंकि हमने आपको वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही बताया है कि अगर आपका कोई लोन इसमें ऐसा चल रहा है जो आपका है ही नहीं, लेकिन फिर भी आपके जो CIBIL रिपोर्ट है उस पर शो हो रहा है, तो वो आपको कैसे यहाँ से रिमूव करना है। तो आपको क्या करना है, इसको नीचे कर देना है। देखिए यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं रेज अ डिस्प्यूट, इस पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। आपको क्या करना है, एक्सेस डिस्प्यूट फॉर्म, इस पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको अपने जो डिस्प्यूट है वो क्या करना है, जैसे कि हमें अकाउंट सही करना है तो हमें यहाँ पे अकाउंट पे क्लिक करना होगा। अगर आपको personal information, employment information, other information, contact information या क्रेडिट एप्लीकेशन हिस्ट्री कुछ भी आपको सही करना है तो आप उसी हिसाब से क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि हमें यहाँ से अकाउंट रिमूव करना है तो हम अकाउंट सेक्शन पे क्लिक कर देते हैं। फिर आपको इसको थोड़ा सा नीचे कर देना है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आपको किस तरीके से अपना जो अकाउंट है वो ठीक करना है। जैसे कि देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है recent payment in loan account, credit card not reflecting in my CIBIL report. आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जिस भी तरीके का आपका इशू हो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे लिख रहे हैं हमारा इसमें से कोई भी जो इशू है वो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। हमें क्या करना है, लास्ट वाले पे क्लिक करना है, my query is not listed here, find solution पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको क्या करना है, रेज अ डिस्प्यूट, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
फिर आपके सामने देखिए कुछ अकाउंट सिलेक्शन फॉर्म इस तरीके से आ जाएगा, आपको उसको नीचे कर देना है। अब आपके सामने देखिए आपके जितने भी अकाउंट हैं वो सभी के सभी यहाँ पे आ जाएंगे। अब आपको ये देख लेना है कि आपका कौन सा ऐसा अकाउंट है जो आपका नहीं है लेकिन फिर भी आपकी जो CIBIL रिपोर्ट है, CIBIL स्कोर है वो खराब हो रहा है। जैसे कि इनका यहाँ पे जो यूनियन बैंक का है ये इनका नहीं है लेकिन इनके CIBIL रिपोर्ट पे शो कर रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं करंट बैलेंस सत्रह हजार रुपये और सैंक्शन अमाउंट तेरह हजार रुपये। डेट ओपन चौदह तारीख दूसरा महीना दो हज़ार पाँच को ये अकाउंट ओपन हुआ था और डेट रिपोर्टेड एज इकतीस एक दो हज़ार सात, यानी कि दो हज़ार सात को इसकी रिपोर्ट लगाई गई थी। और नीचे कीजिए, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बिटफुल डिफॉल्ट, इनका जो अकाउंट है वो डिफॉल्ट हो चुका है, यानी कि ये जो अकाउंट है ये इनका है ही नहीं, ये किसी और का अकाउंट है और इनकी CIBIL रिपोर्ट पे यहाँ पे ऐड कर दिया है। दो हज़ार सात में इनका जो अकाउंट है वो यहाँ पे रिपोर्ट किया था। अब मैं आपको एक बात बता दूं, इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है उस हिसाब से दो हज़ार सात को तो इनका पैन कार्ड भी नहीं बना था, तो फिर ये लोन कैसे आ चुका। अब आपको क्या करना है, इसको ऊपर कर देना है। देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, account reflects multiple times, second है accounts does not belong to me. इस पे आपको क्लिक कर देना है क्योंकि ये जो अकाउंट है ये हमारा नहीं है। फिर आपको उसको स्क्रॉल करके नीचे लास्ट में ले जाना है। फिर आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। देखिए प्रीव्यू सबमिट डिस्प्यूट, यहाँ पे जो मेंबर नेम है यूनियन बैंक आ चुका है, अकाउंट नंबर आ चुका है। यहाँ पे हमने बताया है account does not belong to me, यानी कि ये हमारा अकाउंट नहीं है। फिर आपको नीचे कर देना है, प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप पे आपको क्लिक कर देना है। फिर देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट your account information, आपको क्या करना है, इसको नीचे कर देना है। यहाँ पे जो आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स है, इंफॉर्मेशन है, वो आपको यहाँ पे फिर से फिल कर देनी है। जैसे कि ये किसके नाम से CIBIL रिपोर्ट है उनका नेम डाल देना है, आईडी टाइप डाल देनी है जो भी आप यहाँ पे देना चाहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे उनका जो I F S C code है, बैंक नेम है, अकाउंट टाइप है, अकाउंट नंबर है, कंफर्म अकाउंट नंबर और बैंक एड्रेस आपको यहाँ पे डालना होगा। हमने यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स है और जो अकाउंट इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे फिल कर दिया है। इस पे आपको क्लिक कर देना है और कंफर्म एंड सबमिट डिस्प्यूट्स पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपका जो डिस्प्यूट है वो आपका यहाँ पे फाइनल सबमिट हो जाएगा। तीस से पैंतालीस दिन के अंदर अंदर आपका जो CIBIL रिपोर्ट है उसमें अपडेट हो जाएगा। अगर किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम होगी तो वो अपडेट नहीं होगा, और अगर बाकी सब कुछ सही रहा और अगर वो अकाउंट आपका नहीं है फिर भी आपके CIBIL रिपोर्ट पर शो कर रहा है तो आपका तीस से पैंतालीस दिन के अंदर आपका CIBIL रिपोर्ट से वो जो अकाउंट है, फर्जी अकाउंट, वो आपका यहाँ पर रिमूव हो जाएगा। आज की इस वीडियो में हमने आपको बताया है अगर आपका किसी भी तरीके का कोई भी फर्जी लोन आपके CIBIL रिपोर्ट पर शो कर रहा है तो आप उसको कैसे रिमूव कर सकते हैं, कैसे डिस्प्यूट कर सकते हैं, सारी जानकारी हमने आपको आज इस वीडियो में बताई हुई है। वीडियो देखने के बाद अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया हो, आपका कोई डाउट हो, आपको कुछ पूछना है, आपकी कैसी भी कोई भी समस्या आ रही है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम हमेशा से आपका जो कमेंट है उसका जवाब देने की कोशिश करते हैं। हम उम्मीद करते हैं वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।